नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे और आपके YouTube channel Sehat Sathi में। दोस्तों, आज हम आपसे जानकारी साझा करने वाले हैं एक प्रसिद्ध multivitamin multi mineral tablet A to Z के बारे में। A to Z tablet एक हेल्थ सप्लीमेंट है जो आपके स्वास्थ्य को बनाए रखता है तथा आपके शरीर में मौजूद किसी भी तरह की कमजोरी को दूर करता है। इस tablet में मल्टीविटामिन मल्टी मिनरल के साथ साथ मिथाइल कोबालामिन का भी उपयोग किया गया है, जिसके कारण यह एक बेहतरीन हेल्थ सप्लीमेंट के रूप में इस्तेमाल होने वाली tablet बन चुकी है। A to z tablet का इस्तेमाल शरीर में उत्पन्न कमजोरी, काम के कारण थकावट, किसी भी रोग के कारण होने वाली कमजोरी, मांसपेशियों का ऐंठन इत्यादि में अधिक उपयोग किया जाता है। मिथाइल कोबालामिन विटामिन बी ट्वेल्व के दवा के पूर्व का वैज्ञानिक नाम है, जो मानव शरीर में प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाला पोषक तत्व है। विटामिन बी ट्वेल्व शरीर की लाल रक्त कोशिकाओं की मात्रा को विनियमित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है और विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से शरीर के लिए स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं हो सकती हैं। विटामिन बी ट्वेल्व प्राकृतिक रूप से खाद्य पदार्थों जैसे लिवर, ट्यूना, सैल्मन और ट्राउट में पाया जाता है। विटामिन बी ट्वेल्व का मानव निर्मित दवा संस्करण मिथाइल कोबालामिन है। इस विटामिन की किसी भी प्रकार की कमी को नियंत्रित करने के लिए शरीर के लिए पूरक के रूप में मिथाइल कोबालामिन का उपयोग किया जाता है। इसके साथ ही इसका उपयोग शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली को बढ़ावा देने और कई शारीरिक दुखों और बीमारियों का मुकाबला करने के लिए भी किया जाता है। मल्टीविटामिन्स के साथ साथ मल्टी मिनरल का भी इस्तेमाल किया गया है, जिसके कारण यह एक बेहतर हेल्थ सप्लीमेंट के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। इसमें प्रमुख सक्रिय सामग्रियां हैं vitamin B twelve, methyl cobalamin, vitamin B one, vitamin B three, vitamin B five, vitamin B six, vitamin C, vitamin E. A to Z tablet का इस्तेमाल एक से अधिक बीमारियों तथा उसकी रोकथाम के लिए किया जाता है। कमजोरी, थकावट, मांसपेशियों की ऐंठन, विटामिन की कमी, खून की कमी, आँखों की समस्या, त्वचा रोग, सर दर्द, मानसिक समस्या, विटामिन बी की कमी, विटामिन डी की कमी इत्यादि के लिए। सेवन विधि, इस tablet का इस्तेमाल रोजाना एक बार खाने के बाद ले सकते हैं। आप इस प्रोडक्ट को अपने नज़दीकी मेडिकल स्टोर या फिर ऑनलाइन ले सकते हैं।